दिन छोटे हो गए ना, फिर मन भी नहीं करता। फ़िलहाल तो ठहर जाऊँगी। Hello everyone, welcome back to our channel. I hope आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और बहुत ही खुश होंगे। फ्रेंड्स, आज आज डे है मंडे और मंडे का व्लॉग शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ। आज मॉर्निंग से ना तो ठंड बढ़ गई है मॉर्निंग में और नाइट में ठंड ज़्यादा लगती है। तो आज तो बालों में मेहंदी भी लगाना था मुझे, लगाए और फिर वही इस दोबारा से मतलब नहाने के बाद हेयर वॉश करना पड़ा और फिर वो ठंड पकड़ लिया है सर में। तो अभी भी सर में दर्द है, दोपहर को थोड़ा सा लेटी थी, फिर थोड़ा काम भी करना था, वीडियो एडिट करनी थी, तो बस वो किया है और दोपहर का काम निपटा है और बस अब शाम की तैयारी है। तो आज के ब्लॉग में शेयर की है अपनी आज की मॉर्निंग से लेकर इवनिंग तक की रूटीन। तो प्लीज़ वीडियो एंड तक देखना, बिल्कुल स्किप मत करना। बहुत मेहनत से और बहुत ही प्यार से आप लोग के लिए recipes और वीडियो लेकर आती हूँ मैं। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और प्यारा सा कमेंट्स देना। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो बेल आइकन प्रेस करना जो कि एब्सोल्युटली फ्री है। और प्लीज़ अपना सपोर्ट, अपना प्यार मेरे साथ बनाए रखना। शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। नहाकर सबसे पहले ना यहाँ पर पूजा कर ली मैंने, जिस रोज़ की शुरुआत होती है बस उसी तरह से शुरुआत और फिर आ गई हूँ किचन में। सुबह नैतिक को ना लंच बना कर दे दिया था, टिफ़िन बना दिया था उसका। आज पराठा और साथ में अचार लेकर गया है वो। AlooGobi ki sabji बनानी थी तो गोभी मैंने साफ़ की है ना, तो एक दो कीड़े मुझे दिखे थे, तो फिर मैंने सोचा इसे आराम से ही बनाऊंगी। फिर अच्छी तरह साफ़ करके दो तीन बार साफ़ किया गोभी आज मैंने। फिर किचन की सेल्फ पे थोड़ा सुबह चाय बन गई थी और पराठे बने थे तो किचन की सेल्फ साफ़ की। और गोभी को ना मैं अच्छी तरह से देखकर जब तक मुझे तसल्ली नहीं होती ना, दो बार तीन बार मैं अच्छी तरह से चेक कर लेती हूँ। और फिर बस यहाँ पर अब पतीले में एक बर्तन में पानी ले लिया है मैंने, उसे गुनगुना गर्म कर लूँगी। साथ ही मैं हल्दी डाल दूँगी थोड़ी सी। और ये ना बेकिंग पाउडर, कल कुलचे बनाए थे ना, बेकिंग पाउडर का डब्बा बाहर ही रह गया था, उसे अंदर रख दिया है। चीज़ें ना फैल जाती है, छोटा सा किचन है ना, तो वो चीज़ें जो बाहर रहती है ना फिर फैल जाती हैं, फिर काफ़ी दिक्कत हो जाती है। फिर अपनी जगह पर सब कुछ रखो ना तो एकदम प्रॉपर मतलब काम करने में मुझे आसानी रहती है। बस यहाँ पानी देखिए हल्दी डाल दिया था, नमक डाल दिया एक चम्मच और पानी को गुनगुना गर्म कर लिया। उंगली डालकर मैंने चेक कर लिया था पानी गुनगुना गर्म हो रहा है। थोड़ा सा और गर्म होने दूंगी जब तक गोभी ऐड कर दी इसमें मैंने सारी। गोभी को छोड़ दी है मैंने, जब तक गोभी को उसमें गर्म पानी में दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी। और यहाँ पर नए आलू आ रहे हैं ना, बस आलू ले लिया उन्हें इस तरह से छील लिया है। अब नए आलू होता है सबसे अच्छी बात क्या लगती है ना, आराम से चक्कू से इस तरह से उसको छिलके उतर जाते हैं और छीलने में बड़ी आसानी रहती है। और नए आलू का टेस्ट भी खाने में बहुत अच्छा लगता है।
आ, मिट्टी है वैसे काफ़ी मिट्टी है। आ, बस चक्कू से इसी तरह से बस साफ़ कर लिया है। और इतने आलू काफ़ी एक्चुअली श्रुति ने बोल रही थी कि उसे ना गोभी आलू में आलू मतलब उसे कुछ ज़्यादा ही पसंद है। कभी कभी तो उसके मूड के ऊपर डिपेंड करता है कभी कभी तो कहेगी मम्मी आलू कम डालो और कभी कभी उसके मूड पे होगा तो मम्मी थोड़ा आलू ज़्यादा डाल देना। बस इतने आलू काफ़ी हैं क्योंकि नैतिक को आलू ज़्यादा पसंद नहीं है, वो गोभी खाएगा। और गुप्ता जी को भी मतलब आलू कुछ ख़ास पसंद नहीं है सब्ज़ी में। बस श्रुति की डिमांड पर मैंने आलू ऐड कर दिया कि सुबह अभी मॉर्निंग का लंच ब्रेकफास्ट भी हो जाएगा और आफ्टरनून में फिर चावल के साथ भी इंजॉय कर लेंगे आलू गोभी बस। और यहाँ दो प्याज छील लिए थे और आलू ना इस तरह से लंबे लंबे काटे हैं, देखने में अच्छे लगते हैं और सब्ज़ी का स्वाद भी अच्छा लग जाता है इस तरह से। दो प्याज लिए थे छोटे और देखो इस छील के ना हाथ से इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया था। चॉपिंग बोर्ड कभी कभी काम ज़्यादा होता है ना, चॉपिंग बोर्ड भी याद नहीं रहता, फटाफट हाथ ही काम करते हैं फिर तो। बस तेल एक चम्मच बड़ा सरसों का तेल गर्म किया, हींग डाली, तेज़पत्ता डाला, आज ना हींग पहले ही डाल दी और बस साथ में प्याज ऐड कर दिया। प्याज को हल्का गुलाबी कर लूँगी यहाँ पर मैं, ज़्यादा लाल नहीं करना है प्याज को, हल्का गुलाबी ही करूँगी क्योंकि गोभी जो ले रखी है ना प्याज के साथ ही फ्राई करूँगी। और जब तक आलू और गोभी फ्राई होंगे ना उसके साथ साथ प्याज भी हमारे एकदम गोल्डन फ्राई हो जाएँगे। तो बस इसलिए प्याज को यहाँ ज़्यादा फ्राई नहीं कर, करूँगी मैं। बस गोभी ऐड कर दी। देखो गोभी पे कितना अच्छा कलर आ गया ना हल्दी का, येलो वाला। गोभी देखने में अच्छी लगती है और जब मसालों के साथ ये बनकर तैयार होती है ना तो अलग ही इसका एकदम कलर और टेक्सचर आता है फिर तो। बस अच्छी तरह से इस तरह से ना अब बस पाँच मिनट पहले हम गोभी को फ्राई करेंगे, आलू नहीं ऐड किया अभी यहाँ पर। बस प्याज के साथ इस तरह से ना चलाते हुए गोभी ना मैंने गर्म पानी में रखी थी। कभी कभी क्या होता है ना गोभी ज़्यादा बॉयल हो जाती है ना तो सॉफ्ट हो जाती है, लेकिन गोभी सॉफ्ट नहीं हुई, बस मैंने इसे गुनगुने पानी में छोड़ दिया था, उसका दो तीन पानी अच्छी तरह से वॉश कर दिया ठंडे पानी से। और बस गोभी का कलर चेंज हुआ ना तो यहाँ पर आलू और आलू डालकर बस मीडियम फ्लेम पर ही ना सब्जियों को अच्छी तरह से भुनाई की है, यानी एकदम लाल फ्राई किया है, जब तक कि आलू और गोभी ने कलर चेंज नहीं कर दिया। और दे देखो हो गया ना कलर चेंज, लाल हो गया आलू का भी और गोभी भी अच्छी तरह से लाल। बस इसी तरह से आपको आलू गोभी फ्राई करनी है। फिर देखो ना सब्जी का टेस्ट क्या ज़बरदस्त आता है। बस यहाँ पर हल्दी ऐड कर दी और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि अक्सर मैं सब्जी में पहले ऐड कर देती हूँ, इससे सब्जी देखने में एकदम सुपर दिखती है और खाने में तो ज़बरदस्त होती है मेरी रेसिपी। ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। प्लीज़ फ्रेंड्स, आप कमेंट्स करके ये नहीं बताते हो कि आपने मेरी रेसिपीज़ ट्राई की, आपको रेसिपीज़ कैसी लगी, क्या रिस्पॉन्स रहा, प्लीज़ मुझे बताइए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ में मुझे एक मोटिवेशन मिलता है। तो बस यहीं पर मैंने ना एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर ऐड किया है और अच्छी तरह से धीमी आंच पे ना इस तरह से मसालों को किया है फ्राई। साथ में ना दो चम्मच पानी ऐड कर दिया जिससे सूखे मसाले हमारे जले नहीं। और ये देखो अच्छी तरह से लिपट गए ना मसाले सब्जियों में, कितना अच्छा लग रहा है ना दिखने में और खाने में तो बहुत ही मस्त है, बहुत ही टेस्टी बनती है सब्जी। और देखो इसी तरह से चलाते हुए ना मैंने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है।
साथ में दो टमाटर इसी तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट कर यहाँ ऐड कर दिया, साथ में स्वाद अनुसार पिंक सॉल्ट डाल दिया है। बस यहाँ पर एक चौथाई कप पानी ऐड करूँगी जिससे मसाले जले नहीं। टमाटर को मैंने मिलाया नहीं अभी, बस यहीं पर ढक्कन लगाएँगे और गैस का फ्लेम कर देंगे लो। तीन से चार मिनट हो गए, ढक्कन हटाया, टमाटर हमारे हो गए सॉफ्ट, अच्छी तरह से करछी से इस तरह से मैश कर लिया है। फिर सब्ज़ी में आराम से इस तरह से मिला देंगे। बस इसी तरह से मिलाते हुए अब हमें दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर करना है मसाले और टमाटर को सब्जियों के साथ फ्राई। ये प्रोसेस ना बहुत ज़रूरी है, इसी से आपकी सब्ज़ी का टेस्ट ना मतलब ज़बरदस्त आता है। तो बस इसी तरह से देखिए मैंने फ्राई किया, ये देखिए अभी थोड़ी थोड़ी लग रहा है ना इसमें मॉइस्चर निकला है टमाटर का और जो पानी मैंने डाला था, ये देखो थोड़ा थोड़ा मॉइस्चर है ना, इसे सुखा लेना है। दो से तीन मिनट और हो गए थे, ये देखो अच्छी तरह से देखो। फिर मैंने यहाँ पर दो से तीन मिनट होने के बाद दो बार और इस तरह से चलाया और एक गिलास यहाँ पर पानी ऐड किया है। आप चाहो ना ड्राई सब्ज़ी भी इसी तरह से रख सकते हो और ड्राई सब्ज़ी भी काफ़ी अच्छी लगती है, लेकिन मुझे ना थोड़ी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनानी है। दोपहर को ना चावलों के साथ भी इंजॉय करेंगे तो एक गिलास इस गिलास के हिसाब से पानी डाल दिया और एक अच्छा सा उबाल आने देंगे। ये देखो, अच्छी तरह सब्ज़ी को मिला दिया मैंने, एक अच्छे से उबाल का इंतज़ार किया, उबाल आ गया, सब्ज़ी को एक बार फिर से चला दिया और बस गैस का फ्लेम किया लो और चार से पाँच मिनट के लिए सब्ज़ी को ढककर पका लिया है। बीच बीच में चलाते रहेंगे, चेक करते रहेंगे। और ये देखो सब्ज़ी जैसे मुझे चाहिए ना वैसे ये देखो मैंने चेक कर लिया, आलू पक चुके हैं अच्छी तरह से और गोभी भी सॉफ्ट हो चुकी है। गोभी एकदम ना मुझे एकदम मतलब पकी हुई गोभी नहीं चाहिए, सेमी कुक गोभी मुझे अच्छी लगती है। तो बस उसी हिसाब से यहाँ दो लंबी हरी मिर्चें काट कर डाल दी, हरा धनिया और मिला दिया अच्छी तरह से। ये सब्ज़ी ना आप दाल चावल के साथ, राइस के साथ या फिर चपाती के साथ, फुल्का, रोटी, पराठा, पूरी किसी के साथ भी ना बहुत इंजॉय कर सकते हो। और रोज़ वाली आलू गोभी ना ज़बरदस्त बन जाती है। देखो दो मिनट और इस तरह से पका लिया सब्ज़ी को, देखो सब्ज़ी का कलर देखो ज़बरदस्त। बस सब्ज़ी बन गई थी, गुप्ता जी को रोटी बना के नाश्ता दे दिया था, गुप्ता जी गए ऑफिस और उसके बाद ना बस बिस्तर सही किया और आज ये ब्लैंकेट निकाला पलंग में से। सर्दियाँ बढ़ गई है ना, दो तीन ब्लैंकेट तो हैं, लेकिन फिर रात को सोते हैं ना तो एक दूसरे का खींचना शुरू हो जाता है। तो बस गुप्ता जी ने आज बहुत मतलब उनको तो एक पतला वाला मिल जाता है साइड में, तो आज बोलने लगे तो फिर आज मैंने पलंग में से ये ब्लैंकेट निकाल लिया है। तो बस ये डबल बेड की ब्लैंकेट है जिसमें मैं, मेरे और नैतिक के लिए काफ़ी है। अब फिर एक ब्लैंकेट है श्रुति का और एक ब्लैंकेट गुप्ता जी का। बस सबकी ब्लैंकेट बटी हुई है अलग अलग है, अपने अपने ब्लैंकेट्स लो। और फिर लेकिन फिर भी ना रात को किसी के ऊपर भी ब्लैंकेट मिलेगा नहीं, उठकर फिर ना जब भी रात में नींद खुलती है ना तो ब्लैंकेट सबके हटे रहते हैं, फिर मुझे सबको ओढ़ाना पड़ता है। यहाँ पर बस बिस्तर सही कर लिया। उनके जाने के बाद मैंने झाड़ू पोछा तो हो ही रखा था कि लेकिन फिर ये ना कि चीज़ें अस्त व्यस्त रहती हैं, फिर ठीक करो, फिर काम मेरा बढ़ जाता है। और हाँ बालों में मेहंदी लगाई ली फिर साथ में मैंने मशीन भी लगाई थी, कपड़े धो लिए और फिर यहाँ बालों में मेहंदी लगाई मैंने। बस अब ठंड लग रही थी, स्कूल का टाइम हो रहा था ना, मुझे जाना है नैतिक को लेने के लिए, बस बाल यहाँ सुखा लिए जल्दी जल्दी से। अब बस कंघी कर ली, गीले बालों में कंघी कर ली, टाइम नहीं था मेरे पास सुखाने का ज़्यादा। और तैयार हो गई हूँ अब नैतिक को लेने जाने के लिए मैं।
तो अब जा रही हूँ नैतिक को स्कूल से लेने। मतलब मॉर्निंग का काम करते करते अब टाइम हो चुका है, डेढ़ बज चुके हैं, मुझे जाना है स्कूल। अब स्कूल से लेकर आऊँगी नैतिक को ढाई बज जाएँगे और उसके बाद ही करूँगी लंच में नैतिक के साथ। और श्रुति भी तभी हमारे साथ लंच करती है। गुप्ता जी ऑफ़िस जा चुके हैं और सुबह लंच ब्रेकफास्ट उनका एक ही टाइम हो जाता है। आजकल थोड़ा लेट जाते हैं। तो बस लेट ग्यारह ग्यारह बजे के करीब हो गए थे। तो वो खा लिया उन्होंने। अगर वो आ गए जल्दी तब तो वो लंच करेंगे, वरना फिर वो ही नाइट का टाइम तो वो फिर पूरा दिन निकल जाता है। और दिन छोटे हो गए ना, फिर मन भी नहीं करता। फ़िलहाल तो ठंड है और अभी बाल धोए थे ना तो गीले भी हैं तो थोड़े ठंडे ही लग रहे हैं, सूखे भी नहीं है बाल अभी। तो ऐसे क्लेचर लगा लिया है, बस जा रही हूँ उसको लेने, फिर लेकर आऊँगी। रास्ते में ब्लॉगिंग करना पॉसिबल नहीं है, बहुत मुश्किल है मेरे लिए, इसलिए रास्ते का ब्लॉग शूट बहुत कम करती हूँ मैं। आ, कुछ प्रॉब्लम्स हैं जिसे मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर नहीं कर सकती हूँ, आने वाले ब्लॉग्स में ज़रूर शेयर करूँगी। तो चलती हूँ, टाइम हो रहा है, लेट हो जाऊँगी।
बस स्कूल से आकर इस तरह से बस घर में एंट्री की और थक गए हम, काफ़ी थक गए हैं। और बस आकर ना सारा बस आई कार्ड के बिना तो एंट्री नहीं होती स्कूल में। आई कार्ड निकाल के साइड में रखा और किचन में आ गई। अब नैतिक को ना FriedRice खानी है। कल रात को ना चावल बना लेते, कल छोले बनाए थे ना तो चावल बने थे तो अब चावल बच गए हैं। रात में सबने थोड़ी नमकीन वगैरह खा ली थी तो अब सुबह रोटी भी खानी है लेकिन अब साथ में FriedRice भी।
फिर रोटियाँ बना लेती हूँ। रोटियाँ खाओगे? रोटियाँ बना लेती हूँ चावल फ्राई करके। अब रात के पड़े हैं चावल और नैतिक को खाना है FriedRice. बस सब्ज़ियाँ काट ली, अब बनेंगे फ्राइड।
तो यहाँ तेल गरम कर लिया मैंने और उसमें बस दो प्याज ना हाफ़ सेमी सर्कल में काट लिए थे, लंबे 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 टुकड़ों में नहीं काटा है, बस सर्कल वाले ना हाफ़ सर्कल में काटे और दो हरी मिर्चें लंबी लंबी काट कर यहाँ डाल दी और बस हल्का सा ट्रांसकुलेंट करना है प्याज को। उसके बाद पत्ता गोभी ली थी, आधे से भी कम और लंबे लंबे टुकड़ों में काट ली है। शिमला मिर्च एक ली, उसे भी जुलियंस में काट ली, गाजर भी। और साथ में ना यहाँ पर गाजर और शिमला मिर्च को ऐड कर दिया और मिला लिया अच्छी तरह से। और हाई फ्लेम पे सब्जियों को हमें टॉस करना है। बस यहाँ पर पत्ता गोभी ऐड कर दी। ये क्रंच सा रहता है ना सब्जियों में तो खाने में बड़ी अच्छी लगती है। FriedRice तो सभी बनाते हैं आजकल तो मतलब यही है लेफ़्ट और राइस बस FriedRice बन जाता है और सभी की फेवरेट है FriedRice. लेकिन है यही है ना कि सबका थोड़ा थोड़ा कुछ तो कुछ डिफरेंट होता है, थोड़ा टेस्ट अलग होता है, लेकिन टेस्ट ज़बरदस्त।
बस यहाँ पर थोड़ा सा विनेगर ऐड किया, थोड़ा सा सोया सॉस, नमक स्वाद अनुसार और बस यहाँ पर ना FriedRice मसाला मैंने मंगाया था ब्लिंकिट से और वो एक साथ मंगा लिए थे, पाँच छः पाउच मिलते हैं ना, वो मंगा लिए थे। तो बस यहाँ पर ना एक छोटा चम्मच ही ऐड किया है। मुझे ना ज़्यादा इसका फ्लेवर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पसंद नहीं है, मुझे हल्का सा ही फ्लेवर यहाँ पर अच्छा लगता है। मिला लिया अच्छी तरह से, बहुत सिंपल टेस्टी FriedRice बनकर तैयार हो जाती है। बस चावल यहाँ पर ऐड कर दिए और हाई फ्लेम पर ही चावलों को मिला लिया इस तरह से अच्छी तरह से। आप चाहो तो लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने लाल मिर्च ऐड नहीं की है क्योंकि नैतिक को तीखा नहीं खाना था। बस दो मिनट और चावलों को हाई फ्लेम पर पकाया है। अब बस उसके बाद रोटियाँ बनाई, क्योंकि रोटियाँ भी ना चावल तो खाएँगे, एक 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 या दो रोटियाँ भी साथ में चाहिए हैं। सब्ज़ी बन रखी है आलू गोभी की और उसे छोड़ नहीं सकते हैं कि टेस्टी सब्ज़ी बन रखी है और सभी की फेवरेट है। बस यहाँ पर नैतिक के लिए लगा दी प्लेट गर्मा गर्म FriedRice. नैतिक चला गया अपना लंच लेके, मैं थोड़ी सी किचन किस तरह से कर ली क्लीनिंग की टाइम काफ़ी हो रहा, मुझे लग रही थी भूख। बस इसी तरह बर्तन जो भी थे ना हटाए और इस तरह से आराम से रोज़ के ना तीन, साढ़े तीन बज जाते हैं। बस मैंने अपनी थाली लगाई और बस अब मुझसे भूख बर्दाश्त नहीं हो रही है।
बस अब टाइम हो गया, अब जा रही हूँ लंच करने और काफ़ी लेट हो गया, बहुत भूख लग रही है। आइए सब लंच करते हैं। और वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।